Hello everyone, welcome back to my channel. जैसे कि मैं अपने इस चैनल पर आपके साथ स्किन केयर और Hair care से रिलेटेड जो वीडियोस हैं वो शेयर करती हूँ। मैं आपको जेन्युइन remedy बताती हूँ जिसका कोई रियली इफेक्ट हो। उसी तरह से मैं आज आपको Hair care से रिलेटेड एक onion hair oil की जो remedy है वो शेयर करने जा रही हूँ। Onion hair oil जो हमारे हेयर के लिए होता है वो बहुत ही अच्छा होता है, hair growth को प्रमोट करता है और ये hair oil आपकी स्कैल्प को बिल्कुल नरिश करता है, हेयर रूट्स को मजबूत करता है, हेयर फॉलिकल्स मजबूत हो जाते हैं और hair growth भी बहुत ज़्यादा प्रमोट हो जाती है। Onion जो होता है वो हेयर को सिल्की बनाने में भी काम करता है। एक्चुअली मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया था कि Onion हमारे हेयर के लिए किस कंटेंट के लिए ज़रूरी है, तो वो है सल्फर का कंटेंट जो Onion में बहुत ज़्यादा होता है। हमारे हेयर रूट टू टिप तक बिल्कुल ना ब्रेक हुए, बिल्कुल लेंथ में लंबे हों, उसके लिए Onion बहुत ज़्यादा वर्क करता है। अगर सल्फर का कंटेंट हमारी हेयर लेंथ में मतलब कम हो गया है तो उसकी वजह से हेयर हमारे बीच बीच में से टूटने लग जाते हैं। अगर हमने हमारे हेयर में उस कंटेंट का क्वांटिटी अकॉर्डिंग टू नीड बिल्कुल सफिशिएंट है तो हमारा हेयर बीच में ब्रेक बिल्कुल नहीं होता। दूसरा, स्कैल्प में जो इचिंग की प्रॉब्लम है वो भी इस hair oil से फिनिश होने वाली है। अगर किसी को हल्का हल्का सा गंजापन आ रहा है, बैलेट पैचेस थोड़े बहुत नज़र आ रहे हैं, हेयर थिनिंग हो रही है, वो भी फिनिश हो जाएगी। इस hair oil में हम कुछ चीज़ों का, कुछ इंग्रेडिएंट ऐसे हैं जिनका हम कॉम्बिनेशन लेंगे, जो उस कॉम्बिनेशन से हमारे स्कैल्प पे इतना ज़्यादा अच्छा वर्क करेंगे कि हमारी hair growth भी प्रमोट होगी, थिनिंगनेस फिनिश हो जाएगी। अगर हल्का हल्का सा गंजापन है वो भी फिनिश हो जाएगा। लेकिन कोई भी जो remedy हम यूज़ करते हैं उसको अपना टाइम असर दिखाने में टाइम लगता है, पेशेंस रख के उसे यूज़ करना पड़ता है। मैं ये नहीं कह रही कि फर्स्ट और टू एप्लीकेशन जो आप हेयर ऑयलिंग की करोगे उसमें आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा, हेयर ठीक हो जाएंगे। आपको एटलीस्ट वन मंथ इसको रेगुलर यूज़ करना पड़ेगा। वीक में टू और थ्री टाइम आप इसे यूज़ करिएगा तो आपको इसके अच्छे असर दिखाई देंगे। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए मैं आपको बताती हूँ इस hair oil को बनाने के लिए आपको कौन-कौन से इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है। बिल्कुल मैजिकल hair oil है ये। और ज़्यादा देरी ना करते हुए चलते हैं हम अपनी remedy की तरफ। बट उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल SUBSCRIBE नहीं करा है तो प्लीज़ उसे SUBSCRIBE कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाले और अमेजिंग वीडियोस जो हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अर्ली मॉर्निंग साढ़े छः बजे आपको इस चैनल पर एक होम remedy बेस्ड वीडियो ज़रूर मिलती है, ट्यूसडे टू संडे। तो चलते हैं अब आप अपनी remedy की तरफ। इसके लिए सबसे पहले आपने एक कप सरसों का तेल लेना है। देखिए, सरसों का तेल बहुत ही अच्छा होता है हमारे बालों के लिए, और अगर सरसों का ऑयल की आप एप्लीकेशन रेगुलर करते हो तो जो हमारे हेयर वाइट होना शुरू हो जाते हैं जल्दी एज से पहले, वो कभी नहीं होंगे, हेयर ब्लैक रहेंगे। सबसे बड़ा प्लस पॉइंट इस सरसों का तेल का यही है। दूसरा, हेयर को बहुत ही अच्छा नरिशमेंट देता है ये ऑयल। और कोशिश ये कीजिए कि अगर घर का निकलवाया हुआ सरसों का तेल है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप कोई सा भी जो अच्छे ब्रांड का है वो यूज़ कर सकते हो। एक कप ही आपने इसमें लेना है। दूसरा आपको लेना है एक कप ही आपने कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल भी आप किसी भी ब्रांड का ले लो, एक्स्ट्रा वर्जिन है तो बहुत अच्छा है, अदरवाइज पैराशूट या कोई भी आप यूज़ करते हो वो भी ठीक है। और ये भी एक ही कप, मतलब सरसों का तेल और कोकोनट ऑयल दोनों इक्वल क्वांटिटी में लेने हैं आपने, क्योंकि ये तेल ख़राब होने वाला नहीं है बहुत टाइम तक, सिक्स सेवन मंथ तक। आप अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हो तो जो क्वांटिटी मैं बता रही हूँ उसका जस्ट डबल ट्रिपल आप कर सकते हो। अब आपने यहाँ पे दो प्याज लेने हैं। जो प्याज आप लोगे ये रेड वाला ही लेना है आपने, इसमें सल्फर का कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है जो मैंने अभी आपको बताया, और ये आपके हेयर फॉलिकल्स को बहुत ही मजबूत करने वाला है। और इवन अगर हेयर रूट बंद हो चुके हैं उसको भी ओपन करेगा और आपकी hair growth बहुत अच्छी हो जाएगी, हेयर थिक हो जाएंगी क्योंकि नए बाल आना शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पे जो प्याज आपने इस तेल को बनाने के लिए यूज़ करना है, इस प्याज को आपने अच्छे से धो के आ, आपने इसको बीट कर लेना है, मतलब इसका आ, मिक्सी ग्राइंडर में इसको बीट करना है, इसका पेस्ट बना लेना है, फाइन पेस्ट। और आपने यहाँ पे सात से आठ गिरी गार्लिक की भी लेनी है, लहसुन की भी लेनी है। लहसुन बहुत अच्छा वर्क करता है प्याज के कॉम्बिनेशन के साथ आपकी हेयर फॉलिकल्स को मजबूत करने के लिए। जब आप पेस्ट बनाओ तो इसमें प्याज और गार्लिक भी ले लेने हैं आपने पेस्ट बनाने के लिए। और जो थर्ड इंग्रेडिएंट आपने लेना है वो है करी पत्ता। करी पत्ता इसकी ये अपने आप में ही अप्रोप्रिएट है और ये हेयर को काला करने में और हेयर को लेंथ में इंक्रीज करने में बिल्कुल मैजिकल वर्क करता है। अगर hair fall हो रहा है बहुत ज़्यादा, उसे भी रोकने का काम करता है करी पत्ता। बस आपने जो पेस्ट बनाना है फाइन पेस्ट, वो तो आपने गार्लिक और Onion का बनाना है, बिल्कुल अच्छे से बनाना है उस पेस्ट को। और जो फोर्थ इंग्रेडिएंट है वो हमारा है मेथी दाना। मेथी दाना भी आपके हेयर फॉलिकल्स को मजबूत करने के साथ साथ, hair growth को प्रमोट करने के साथ साथ आपके हेयर स्कैल्प के अंदर जो प्रोटीन है, जो हमारे जो हेयर हैं वो केराटिन प्रोटीन के से बने होते हैं, उसके कंटेंट को सफिशिएंटली कंप्लीट करता है, जितना कंटेंट हमारे हेयर को चाहिए है। ये प्रोटीन की मात्रा को पूरा करता है। मेथी दाना आपके हेयर को सिल्की और सॉफ्ट भी बनाता है और स्ट्रेट भी बनाता है। तो यहाँ पे आपने मेथी दाना भी लेना है। तो आपने इस हेयर ऑयल को बनाने के लिए मैंने आपको बताया कि प्याज और गार्लिक इन दोनों का फाइन पेस्ट बना लेना है। तो आपने जब ऑयल, दोनों ऑयल मिलाए आपने, सरसों का तेल और अपना कोकोनट ऑयल, दोनों को आपने मिक्स करा, तो आपने कोई भी फ्राई पैन ले लेना है जो जिसमें आप इस ऑयल को बनाएंगे। उस फ्राई पैन में आपने बिल्कुल स्लो गैस फ्लेम जो है आपने बिल्कुल स्लो रखनी है, उस पर उस ऑयल को गर्म होने के लिए रखना है। आपने बिल्कुल तेज गैस पे नहीं करना। जब वो हल्का गर्म हो जाए तो जो पेस्ट हमने Onion और गार्लिक का बनाया है वो उसमें डाल देना है। बिल्कुल अच्छे से चलाते जाना है आपने उसको। साथ में जब वो, जब ऑयल, जो हमारा ऑयल तैयार हो रहा है, जो प्याज होता है उसमें पानी की मात्रा होती है, जब वो पानी के बुलबुले कम हो जाएं और ऑयल हमें ये दिखे कि प्याज और गार्लिक अच्छे से पक गया है, तब आपने ये करी लीफ और मेथी दाना भी उसमें डाल देना है। फिर आपने 10 से 15 मिनट इसको पकाते रहना है धीमी आंच पे। ध्यान रहे बहुत ज़्यादा इस सारे इंग्रेडिएंट को जलाना नहीं है, ठीक है। इनका कलर हो, चेंज होने तक इनको पकाते रहना है। आपको ये प्रोसेस करने में 30 से 35 मिनट लग जाएंगे। तो जब ये 30 से 35 मिनट बाद धीमी आंच पे ये पकेगा तो ऑयल का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा और ये जो सामान हमने इंग्रेडिएंट इसमें डाले हैं इनका कलर भी चेंज हो जाएगा। तब आपने इसको ठंडा होने के लिए रख लेना है। ठंडा होने के बाद इसको किसी स्ट्रेनर में छान, मतलब किसी स्ट्रेनर की हेल्प से छान के किसी कंटेनर में बंद करके रख लीजिए। अब ये जो ऑयल है वो आपका 5 टू 6 मंथ चल जाएगा बड़े आराम से। आप इसे वीक में 2 और 3 टाइम अप्लाई कीजिए। जड़ों में बहुत अच्छे से इसको अप्लाई करके मसाज करनी है, हल्के हाथों से मसाज करनी है, ताकि अगर hair fall हो रहा है तो वो भी रुक जाए। और दूसरा, आपके hair growth प्रमोट हो जाए। तो जो भी आपको रिजल्ट इसके लिए चाहिए है उसके लिए आपको टू टू थ्री टाइम इस ऑयल को अप्लाई करना पड़ेगा और डेफिनेटली बहुत अच्छा वर्क करेगा। अगर आप इस हेयर ऑयल को फर्स्ट एप्लीकेशन में अप्लाई करोगे आपको इतना रिजल्ट तो ज़रूर मिलेगा कि जब आप हेयर वॉश करोगे तो हेयर आपको बहुत सॉफ्ट लगेंगे। क्यों? क्योंकि इसमें हमने मेथी दाना ऐड करा है। मेथी दाना आपकी प्रोटीन की कमी को पूरा करता है हेयर में, तो आपके हेयर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। लेकिन hair growth होनी, दूसरा आपके जो hair fall का रुकना, ये जो रिज़ल्ट है एटलीस्ट आपको एक महीना तक इसको रेगुलर अप्लाई करना पड़ेगा। तो इसका रिज़ल्ट बहुत मैजिकल है, ये बहुत अच्छा वर्क करता है। आप इसे बना के रखिए और यूज़ कीजिए। यूज़ करने के बाद मुझे भी बताइएगा फीडबैक में कि आपको ये ऑयल कैसा लगा और इसके एप्लीकेशन के बाद आपको क्या रिज़ल्ट मिलता है। तो मुझे भी अच्छा मोटिवेशन मिलेगा अगर आप मुझे ये सब बताओगे। और अगर ये आपको मेरा होम remedy अच्छी लगी, थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी, तो LIKE का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.